बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Mathematics for class 10 unit 6 basic statistic review exercise 6 से आज हम क्वेश्चन नंबर 1 MCQs करेंगे। सो Review Exercise 6 की तरफ आ रहे हैं। उसमें क्वेश्चन नंबर 1 में कह रहे हैं कि at the end of each question 4 circle are given, fill the correct circle only. ठीक है, सो आप लोगों को फर्स्ट पार्ट गिवन है कि the difference between upper limits of the two consecutive classes in the frequency table is called. ठीक है, ये हम ऑलरेडी चैप्टर स्टार्ट में ये पढ़ चुके हैं, चंद डेफिनेशन हम पढ़ चुके हैं जिसमें आप लोगों ने class limit, class interval, class marks, class mid point वगैरह ये आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ठीक है, वो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूँगा और साथ साथ आई कार्ड में भी आप लोगों को दे रहा हूँ, वहाँ से आप लोग चेक करें। वहाँ पे हमने पढ़ा था कि क्लास इंटरवल और क्लास विड्थ आप लोगों के पास क्या है कि दो कंसेक्यूटिव क्लास के अपर क्लास लिमिट या लोअर क्लास लिमिट या अब मिड पॉइंट के दरमियान जो डिफरेंस आ रहा है उसको हम क्लास इंटरवल कहा जाता है। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि वो अपर लिमिट हो या लोअर लिमिट हो। ठीक है, सो यहाँ पे आप लोगों को जो क्वेश्चन में गिवन है वो अपर लिमिट का कह रहे हैं। ठीक है, ये सो अपर लिमिट दो कंसेक्यूटिव क्लास के दरमियान अगर आप लोगों के पास जो डिफरेंस आ रहे हैं उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम क्लास इंटरवल कहते हैं। ठीक है, सो ये आप लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है। अच्छा, सेकंड पार्ट में कह रहे हैं कि cumulative frequency histogram is called. ठीक है, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी हमने पढ़ा था, कम्युलेटिव Frequency Distribution। अगर आप इसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट करोगे, आप इसका हिस्टोग्राम बनाओगे तो उसका सेकंड नेम हमने उसको कहा था ओगेव। ठीक है, सो वो आप लोगों का ओगेव आ रहा था। अच्छा, थर्ड पार्ट में कह रहे हैं कि the number of times the value appear in a set of data is called. ठीक है, अगर आप लोगों को डेटा गिवन हो और उसमें number of times the value appear, इसको हम क्या कहते हैं। सो इसको चलो मैं एक एग्जांपल से आप लोगों को समझा रहा हूँ। सो लेट्स से आप लोगों के पास ये डेटा गिवन है 2 3 2 4 एंड सो ऑन। ठीक है, सो इसमें अगर आप लोग चेक करो, आप लोगों के पास एक, अ, मिनिमम वैल्यू जो है वो 2 है और मैक्सिमम आप लोगों का 4 आ रहा है। सो उनको मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ 1 2 3 4। ठीक है, अब 1 कितने टाइम रिपीट हो रहा है इस डेटा में अगर आप लोग चेक करें, number of time value appear, तो उसको हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं। ठीक है, जिस तरह आप लोगों के पास ये 1 आ रहा है, सो 1 आप लोगों के पास कितने टाइम रिपीट हो रहा है, यहाँ पे 2 टाइम रिपीट हो रहा है। ठीक है, इस तरह अगर आप 2 को चेक करें, 2 हमारे पास ये 1 2 3 3 टाइम रिपीट हो रहा है, सो 2 का फ्रीक्वेंसी आप लोगों के पास क्या आ रहा है, 3। इसी तरह अगर आप इस डेटा में 3 को चेक करें तो 3 आप लोगों के पास 1 2 3, सो ये 3 टाइम रिपीट हो, हो रहा है, सो 3 का फ्रीक्वेंसी भी 3 आ रहा है। और इस तरह अगर आप 4 को चेक करें तो 4 आप लोगों के पास 1 2 2 टाइम रिपीट हो रहा है। ठीक है, so the number of time the value appear in data is called what, that is called frequency. ठीक है, इसको अगर आप लोग चेक करें, यहाँ पे 2 हमारे पास 3 टाइम अपीयर हो रहा है, तो हम कहते हैं कि 2 का फ्रीक्वेंसी क्या है, 2 का फ्रीक्वेंसी 3 आ रहा है। ठीक है, सो यहाँ पे आप लोगों का करेक्ट आंसर क्या है, दैट इज फ्रीक्वेंसी, ठीक है। So the number of time the value appear in a set of data is called what, frequency. अच्छा, पार्ट 4 में कह रहे कि the data below represents the number of television in the 11 student having their homes, ठीक है। Find the mode of the data, mode हमसे पूछा जा रहा है, ठीक है। सो मॉड हमने पढ़ा था कि द मोस्ट अकरेंस डेटा, डेटा में जो वैल्यू बहुत टाइम रिपीट हो रहा हो, यहाँ पे अगर आप लोग चेक करें 3 जो है वो 2 टाइम रिपीट हो रहा है, इस तरह 2 आप लोगों के पास 3 टाइम रिपीट हो रहा है, लेकिन अगर आप 1 को चेक करें तो 1 2 3 4 5, सो 1 5 टाइम रिपीट हो रहा है, सो मीन्स 1 सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहा है, सो इसका मॉड क्या हो जाएगा, द मॉड विल बी 1, ठीक है। अच्छा, पार्ट 5 में कह रहे हैं in which set of data the mean, median, mode and range all are the same number, ठीक है। इसमें ये कह रहे हैं कि आप लोगों को ये 4 डेटा गिवन है, इनमें से आप लोगों ने कैलकुलेट करना होगा कि मीन, मीडियन, मोड का सेम रिजल्ट आ रहा है, ठीक है, same number mean same result आ रहा है। सो अगर आप फर्स्ट चेक करें, यहाँ पे जो डेटा आप लोगों को गिवन है 1 2 3 1 2 3, इसमें सब में आप लोगों के पास 1 2 3। सो फर्स्ट हम चलो रेंज मालूम करते हैं, तो रेंज चूंकि यहाँ पे ये सेम आ रहा है, सो मैक्सिमम, मैक्सिमम आप लोगों का क्या आ रहा है, दैट इज 3, और मिनिमम वैल्यू क्या है, दैट इज 1, तो रेंज आप लोगों का क्या आ रहा है, दैट इज 2। तो बाकी भी आप लोगों के पास मीन, मीडियन और मोड भी 2 होना चाहिए, ऑल द सेम नंबर, ठीक है, कि mean median mode same number means आप लोगों के पास X bar arithmetic mean, median और मोड आप लोगों का 2 2 2 आना चाहिए। तो आप फर्स्ट डेटा में अगर आप लोग चेक करें, यहाँ पे अगर आप लोग लेट से, अ, मोड मालूम कर रहे हैं, तो मोड अगर आप लोग चेक करें इसका मोड 2 आ रहा है, क्योंकि 2 3 टाइम रिपीट हो रहा है, बाकी ये 3 2 टाइम रिपीट हो रहा है और 1 भी 2 टाइम, सो मॉड आप लोगों का 2 हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। इसी तरह आप लोगों का मीडियन अगर आप इसको अरेंज करोगे मीन्स 1 1, अगर आप फर्स्ट डेटा को कर रहे हैं 1 1 और 2 2 2 3 टाइम रिपीट हो रहा है और लास्ट आप लोगों का 3 भी 2 टाइम रिपीट हो रहा है, तो आप लोगों का मीडियन क्या हो जाएगा, मिड वैल्यू, ठीक है, जो डेटा को दो बराबर हिस्सों में डिवाइड करें, सो 2 आप लोगों का क्या आ रहा है, मीडियन भी आ रहा है। मीन भी आप लोगों का 2 होगा, क्योंकि अगर आप लेट से इस 3 को आप इस साइड पे शिफ्ट करो ये भी 2 हो जाएगा, ये भी 2 हो जाएगा, और इस 3 से 1 शिफ्ट करो तो ये 2 2 2, तो इसका मतलब ये आ रहा है कि आप लोगों का फर्स्ट आंसर सही आ रहा है। लेकिन अगर आप बाकी में चेक करें तो यहाँ पे मॉड अगर आप लोग चेक करें इसमें मॉड 1 आ रहे, ठीक है, 2 नहीं आ रहे, सो ये गलत होगा। इसी तरह अगर यहाँ पे मॉड आप चेक करें तो मॉड इसका 3 आ रहे, ठीक है, तो ये भी गलत होगा। इसी तरह यहाँ पे अगर आप लोग चेक करें इसका, आ, मॉड जो है वो टू आ रहे, लेकिन अर्थमेटिक मीन टू नहीं है, ठीक है। अगर आप यहाँ से वन सब्ट्रैक्ट करें तो ये आप लोगों के पास यहाँ से आ जाएगा, मीन्स ये टू हो जाएगा, ये भी टू हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे ये थ्री आप लोगों का रह जाएगा, ठीक है। सारे टू टू नहीं आ रहे, सो ये भी इसका मीन टू नहीं आ रहे, ठीक है। सो मीन्स आप लोगों का फर्स्ट आंसर सही आ रहे। मीन जो फर्स्ट डेटा है इसके मीन, मीडियन, मॉड और रेंज सारे का आंसर क्या आ रहे, टू आ रहे। So first answer is the correct. अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहे हैं कि the nth root of the product of n numbers of the of the values is called arithmetic mean. नहीं, अर्थमेटिक मीन का डेफिनेशन ये नहीं है, ज्योमेट्रिक मीन का डेफिनेशन ये आ रहा है, ठीक है। अगर लेट से आप लोगों के पास एक नंबर एक्स वन, इसी तरह एक्स टू, इसी तरह next value x three and let से हमारे पास एक्स एन, ठीक है, और इनका प्रोडक्ट, ठीक है, अगर ये लेट से x one multiply by x two multiply by x three and so on, और आप लोगों के पास ये एक्स एन तक, ठीक है, एक्स एन, इनको अगर आप मल्टीप्लाई करोगे मींस इनका प्रोडक्ट और इसका अगर आप एन एथ रूट लोगे so that is called geometric mean, ठीक है। सो ये हमने ज्योमेट्रिक मीन का डेफिनेशन पढ़ा था, ठीक है। सो ज्योमेट्रिक मीन आप लोगों के पास क्या है, is the nth root of the product of n values is called geometric mean, ठीक है। अच्छा, क्वेश्चन नंबर सेवन में कह रहा है कि the in the set of data, ये आप लोगों को डेटा गिवन है 63, 65, 66, 67, 69, इसका मीडियन आप लोगों के पास क्या होगा। सो, अगर आप लोग चेक करें मीडियन के लिए हमने डेटा को पहले अरेंज करना होगा। सो, ये ऑलरेडी अरेंज है 63, 65, 66, 67, 69, ठीक है। सो ये अरेंज है और मीडियन हमने पढ़ा था कि वो वैल्यू जो डेटा को दो बराबर हिस्सों में डिवाइड करे। सो अगर आप लोग चेक करें, ये आप लोगों के पास दो नंबर एक तरफ और दो नंबर दूसरे तरफ, आप लोगों का 66 क्या हो जाएगा, 66 आप लोगों का मिड वैल्यू आ रहा है। So this is called median, ठीक है। सो 66 आप लोगों का मीडियन आ रहा है। ये तो हमने इस तरह कर दिया। अगर आप इसको थ्योरेटिकली करना चाहें तो इसके लिए फिर आप लोगों ने क्या, सो थ्योरेटिकल आप लोगों ने इसको काउंट करना होगा। आप लोगों के पास ये कितने ऑब्जर्वेशन है, कितना डेटा है। सो मीन्स एन आप लोग चेक करें, one two three four five, five, N is five. So five आप लोगों का क्या है, आठ नंबर आ रहे। तो आठ नंबर के लिए हमने फार्मूला पढ़ा था कि एन प्लस वन, ठीक है, n plus one divided by two, two eighth item, ठीक है। सो आप लोगों के पास एन फाइव है, so five divided by two, five sorry five plus one divided by two, so that is equal to six, six divided by two which is three. So third item, ठीक है, थर्ड आइटम आप लोगों के पास हो जाएगा।
थर्ड आइटम अगर आप लोग चेक करें one two three, so that is sixty six, ठीक है। थियोरेटिकली आप इसको इस तरह करोगे, जबकि अगर आप लोगों से ये Multiple Choice Question में पूछा जा रहा है तो आप लोग आसानी से कर सकते हो कि इसको दो डेटा एक साइड पे, दो डेटा दूसरे साइड पे, मिड में आप लोगों का जो वैल्यू आ रहा है that will be called median, ठीक है। मीडियन हमने पढ़ा था कि वो वैल्यू जो डेटा को दो बराबर हिस्सों में डिवाइड करे। अच्छा, क्वेश्चन नंबर एट में भी आप लोगों को कहा, कहा जा रहा है कि in the set of data, ये आप लोगों को डेटा गिवन है और आप, आप लोगों से क्या मांगा जा रहा है, मीडियन। लेकिन अगर आप इसको गौर से पढ़े forty one, forty three, forty seven, fifty two, one, fifty seven, fifty two, ये फिफ्टी टू ऑर्डर में नहीं है, ठीक है। सो ये आप लोगों का आ रहा है यहाँ पे, सो इसको आप अरेंज करें पहले, मीन्स forty one, forty three, forty seven, fifty one, ठीक है। ये अरेंज ज़रूरी है, अगर आप अरेंज नहीं करोगे तो आप लोगों का रिजल्ट गलत आ जाएगा। सो ये फिफ्टी टू यहाँ पे आ रहे हैं, ठीक है। बाकी डेटा अरेंज है लेकिन ये फिफ्टी टू, चलो ये फिफ्टी टू, नेक्स्ट आप लोगों का फिफ्टी सेवन आ जाएगा और लास्ट में फिफ्टी नाइन, ठीक है। अब अगर आप लोग इसको चेक करो, सो यहाँ पे मैं तीन डेटा को एक साइड पे लिख रहा हूँ और तीन डेटा आप लोगों के पास दूसरे साइड पे आ रहे हैं। अब मिड वैल्यू आप लोगों का क्या रहे, that is fifty one. So fifty one आप लोगों का क्या हो जाएगा, that will be your median, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों के पास number of observation again odd है, so seven, seven number of observation है, so seven plus one item, ठीक है, seven plus one divided by two eighth item. So आप लोगों के पास eight, eight divided by four, eight divided by two that is four, so means fourth item. Fourth item आप लोगों का कौन सा आ रहा है, वन टू थ्री फोर, ये फाइव, ठीक है। सो फिफ्टी वन आप लोगों का सही आंसर आ रहा है, सही। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है कि in the given set of data five seven seven ये, ठीक है, और अब यहाँ पे आप लोगों का मॉड मालूम करना है, ठीक है। मॉड हमने पढ़ा था कि the most occurring data in the most occurring value in the data, ठीक है। आप लोग पास इसमें चेक करें कौन सा डेटा ज़्यादा रिपीट हो रहा है। सो अगर आप लोग चेक करें फाइव हमारे पास टू टाइम रिपीट हो रहा है, जबकि सेवन थ्री टाइम रिपीट हो रहा है, ठीक है। सो सेवन आप लोगों का मॉड हो जाएगा क्योंकि सेवन सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहा है। सो सेवन आप लोगों का क्या हो जाएगा, मॉड विल बी सेवन। अच्छा, क्वेश्चन नंबर टेन में कह रहे हैं in the given set of data five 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 five, ठीक है, सारे फाइव वैल्यूज है, ठीक है। द स्टैंडर्ड डिवीजन इज, ठीक है, स्टैंडर्ड डिवीजन हमने पढ़ा था कि, अ, डिवीजन फ्रॉम their mean. तो अगर आप लोग चेक करें इसका मीन क्या आएगा, five. So five minus five, five minus five, five minus five, so इसका आप लोगों के पास स्टैंडर्ड डिवीजन क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। सो मीन्स इसमें आप लोगों के पास कोई डिविएशन नहीं है, वेरिएशन डेटा में नहीं आ रहे, ठीक है। सो इसका आप लोगों के पास स्टैंडर्ड डिवीजन क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, क्वेश्चन नंबर इलेवन में कह रहे हैं कि the average pocket money of thirty student is 20, R is 20. The total amount in the class is, ठीक है, यहाँ पे आप लोगों के पास एन जो है वो 30 है, ठीक है, number of students 30 students given है, सो एन आप लोगों का 30 आ रहा है, जबकि हमें अर्थमेटिक मीन मींस एवरेज हमें गिवन है कि दैट इज 20, ठीक है, एक्स बार हमें गिवन है कि ये आप लोगों के पास क्या आ रहा है, दैट इज 20। सो यहाँ पे हमसे टोटल अमाउंट पूछा जा रहा है, मीन समेशन एक्स आप लोगों ने मालूम करना है, you have to find summation x, ठीक है। सो मीन समेशन एक्स का मतलब है टोटल अमाउंट, ठीक है। सो हमें पता है कि x bar is equal to summation x divided by n. अब एक्स बार आप लोगों को गिवन है, एवरेज इज 20, ठीक है, सो एवरेज आप लोगों का 20 आ रहा है, is equal to summation x आप लोगों ने मालूम करना है, जबकि एन आप लोगों को गिवन है that is what, that is 30, ठीक है। So summation x will be equal to, summation x will be equal to means इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करवा रहा हूँ ना, summation x is equal to 20 multiply by 30, so ये आप लोगों के पास 30, सो थ्री टू ज़ार सिक्स और टू, टू ज़ीरो मीन्स 600, ठीक है। सो करेक्ट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, लास्ट वन 600। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 में कह रहा है कि the sum of 30 observation is one five fifteen hundred, ठीक है, what is the average, the average will be, ठीक है। सो एन आप लोगों को एन गिवन है दैट इज 30, अगेन एन आप लोगों को 30 गिवन है, और टोटल मीन सम, सम को हम समेशन एक्स से डिनोट करते हैं, ठीक है। समेशन एक्स हमें गिवन है कि दैट इज 1500 मीन 1500, तो आप लोगों ने क्या एवरेज मीन्स एक्स बार आप लोगों ने मालूम करना है, एक्स बार आप लोगों ने मालूम करना है। सो हमने फार्मूला पढ़ा था कि x bar is equal to summation x divided by n. अब समेशन एक्स आप लोगों का क्या है, दैट इज 1500 डिवाइडेड बाय 30, सो 30 से आप डिवाइड करें, सो मीन्स ये ज़ीरो इसके साथ कैंसिल हो जाएगा, और थ्री फाइव ज़ार, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन और ये ज़ीरो, सो मीन आप लोगों का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 50 आ रहा है, ठीक है, जो कि इसमें नहीं है, none of this. Question number 13 में कह रहे हैं कि the difference of the largest and smallest value is called, उसको हमने रेंज पढ़ा था, ठीक है, रेंज इज इक्वल टू, इसको हमने आर से डिनोट किया था और हमने कहा था कि मैक्सिमम वैल्यू एम ए मैक्सिमम या largest value minus smallest minimum value, ठीक है। सो ये आप लोगों का रेंज आ रहा है, ठीक है। रेंज हमने पढ़ा था कि the difference between the largest and smallest value.
अच्छा, पार्ट 14 में आप लोगों को फार्मूला गिवन है, summation x divided by n determines what arithmetic mean, ठीक है, एक्स बार, इसको हमने एक्स बार से भी डिनोट किया था, x bar is equal to this, और वो आप लोगों का अर्थमेटिक मीन आ रहा है, ठीक है। अच्छा, पार्ट 15 में कह रहे हैं कि what is the difference between the mean of set A and median of set B, ठीक है। हमें ये दो सेट्स गिवन है, सेट ए जिसमें डेटा आप लोगों के पास ये, सेट बी का डेटा ये गिवन है। तो आप लोगों ने फर्स्ट क्या करना होगा, सेट बी का आप लोगों ने मीन मालूम करना होगा, ठीक है। So means mean of set B, set B का मीन अगर आप लोग चेक करें, इसका मीन मैं मालूम करवा रहा हूँ, ठीक है। सो इसको पहले ऐड करें, इसका सम मालूम करें, means 12 plus 5 17, 17 minus 3 that is 14, 14 plus 7 that is 18, 18 और ये 7 7 आपस में कैंसिल हो रहे हैं, ठीक है। सो मीन्स 18, यहाँ से आप लोगों के पास आ रहे हैं 18, 18 divided by n, n आप लोग चेक करें 1 2 3 4 5 6 divided by 6, so 6 threes are 18, so means set B का मीन आप लोगों का क्या आ रहा है, 3 आ रहा है। इसी तरह सेट ए का मीडियन हमने मालूम करना है। सो सेट ए आप लोगों के पास अरेंज नहीं है, पहले इसको अरेंज करें, ठीक है। सो मैं इसको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करवा रहा हूँ। सो that is सबसे छोटा डेटा आप लोगों का क्या रहे, माइनस फोर, नेक्स्ट आप लोगों का माइनस वन, इसी तरह नेक्स्ट आप लोगों का आ रहा है 2, इसी तरह 3, ठीक है, 3 और 3 के बाद आप लोगों का 7 और फिर 11, ठीक है। सो 7 और नेक्स्ट आप लोगों का 11 आ रहे हैं। अब यहाँ पे चेक करें आप लोगों के पास जो एन गिवन है दैट इज 6, ठीक है। सो 6 में मीन्स आप लोगों के पास 2 डेटा आप एक साइड पे करो और 2 डेटा आप लोग दूसरे साइड पे करो। सो ये इन दोनों का सम, ठीक है। अगर ये एक होता तो हम डायरेक्ट कहते कि ये इसका मीडियन आ रहा है, लेकिन अब यहाँ पे दो डेटा है, सो दो डेटा मीन्स आप 2 प्लस 3 करो, so 2 plus 3 divided by 2, so यहाँ से आप लोगों के पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, that is equal to 5, 5 divided by 2, so 5 divided by 2 से आप लोगों के पास रिजल्ट आ जाएगा 2.5, ठीक है। सो सेट ए का मीडियन आप लोगों का क्या रहे, सेट ए का मीडियन आप लोगों का 2.5 आ रहा है। मीडियन ऑफ सेट ए आप लोगों के पास क्या रहे, दैट इज 2.5, ठीक है। सो अब नेक्स्ट हमने इस, इन दोनों के दरमियान डिफरेंस, ठीक है, सेट बी का mean, mean of set B and median of set A, so इनके दरमियान difference mean, mean of set B which is 3 और mean, uh, median of set A that is 2.5। So इसको अगर आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो रिजल्ट आप लोगों के पास आ जाएगा 0.5, ठीक है। सो करेक्ट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, 0.5। अच्छा, पार्ट 16 में कह रहा है कि ये इज कॉल्ड व्हाट, आप लोगों को ये फार्मूला गिवन है, ये किसका फार्मूला है, ठीक है। सो ये आप लोगों के पास summation F x minus x bar whole square means deviation from mean और उसका square divided by summation F. तो ये आप लोगों के पास वेरिएंस आ रहे हैं, ठीक है। स्टैंडर्ड डिवीजन में आप लोगों के पास फिर स्क्वायर रूट होगा, standard deviation is the square root of the variance. So ये यहाँ पे, ए, स्क्वायर रूट नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि ये आप लोगों का क्या आ रहा है, वेरिएंस आ रहे हैं, ठीक है। अच्छा, लास्ट पार्ट 17 में कह रहे हैं कि the most frequent value in a data is called its mode, हमने पढ़ा था, ठीक है। वो डेटा जो सबसे ज़्यादा रिपीट, मोस्ट अकरेंस, जो बहुत ज़्यादा रिपीट हो रहा हो, ठीक है। So that is, that is called what, इसको हमने मॉड पढ़ा था, ठीक है। सो ये था आप लोगों का Review Exercise 6, जिसका Question No 1 MCQs objective type, ठीक है। सो नेक्स्ट हम रिमेनिंग क्वेश्चन इंशाल्लाह नेक्स्ट करेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।